स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में तो इस वीडियों बात करने वाले हैं UPPCL TG2 वैकेंसी 2022 की लेटेस्ट अबडेट के बारे में की CBT रिजल्ट की क्या है लेटेस्ट अबडेट और रिजल्ट जारी होने में अब ज़दा समय नहीं है कौन से डाकुमेंट्स लगेंगे तैयर करके रख लो बाद में पस्तानना पड़े ज़दा समय नहीं मिलता है तो कौन कौन से डाकुमेंट्स आपके लगते हैं डीवी में तो इस विशे में हम चर्चा करेंगे और आपका जो result है वो बहुत जल्दी आने ही वाला है मैंने बत पहले भी बताया था कि आपका जो result है वो mid January के आसपास आ सकता है पूरी उमीद है कि आपका जो result है वो mid January के आसपास आ जाएगा अब बात कर लेते हैं कि कौन कौन से जो documents है वो लगते हैं और साथी साथ बात करेंगे कि आपका CBT का result आएगा उसके कितने दिनों के बाद लगभग आपकी DV हो सकती है और आपको जो भी documents तैयर करने है उसके लिए आपको कितना समय मिलता है इन सब पर हम बात करेंगे चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कौन कौन से जो documents है जो DV के समय हमको लेकर जाने होते हैं तो सबसे पहला होता है हमारा online आविद्र पत्र का print out CBT पर इक्षा है तो निर्गत पर उस पत्र के चाया परती तो जब आपने form apply किया होगा उसका print out और साथ ही साथ आपको जो admit card मिला होगा उसकी चाया परती आपको अपने साथ लेकर जाना है दूसरा आपका high school अंग पत्र ये आपके लिए बहुत ही महत्तपूर है अगर आपके high school में कोई mistake है आपके नाम में फादर्स नाम में डियोवी में कुछ भी अगर mistake है तो आप आप ही सही करा लीजिए क्योंकि इसमें फिर अगर high school फिर इंटर में अगर अलाग अलाग थो trade अंक पत्र प्रमाण पत्र जो ITI आपने जो किया हुआ है उसका अंक पत्र और साथ ही साथ प्रमाण पत्र उसके बाद आपका अद्धितन जाति प्रमाण पत्र अगर आप OVC कटेगरी की हैं किसी भी आप कटेगरी की हैं CST के हैं तो उसमें आपका जो है जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए तो यह दोस्तों पुराना दिया हुआ है तो यहाँ पे जो डेट दी गई है आप इसमें मिंसन रहेगी यह आपका पुराना है इसलिए यहाँ पे डेट मिंसन हुई है उसके बाद आप यहाँ पे आर्थिक रूप से अगर कमजोर EWS की बात करें तो वह भ भूतपूर सैनिक प्रमाणपत्र यदि लागू हो यदि आप भूतपूर सैनिक की केटेगरी में भारा है आपने फॉर्म तो उसमें आपको भूतपूर सैनिक प्रमाणपत्र होना चाहिए तो उसके लिए प्रमाणपत्र होना चाहिए जिलादगारी के हां स्ताक्षर से औ पासपोर्ट साइज रंगीन फोटोग्राफ जिससे में आप फोटो होगी वो इसको लेकर जाना होगा उसके बाद अपरेंटिस एक्ट 1961 के अंतरगत अगर आपने अपरेंटिस का लगाया हुआ है अपरेंटिस के लिए किया है तो उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए ऐसे लाव वांचित है उनके लिए यह है उसके बाद बात कर लेते हैं आधार काड़ा विधिमान फोटो यूग तो आपका पहचान पत्र होना चाहिए और अन कोई प्रमाण पत्र जो बिग्यापन के अनुसार आवस्चक है वो लगेंगे आपके तो यही आपका जो है डाकुम आपको दिखाता हूं कितना टाइम मिला था उस समय अभ्यार्तियों को यहां पर आप देख सकते हो कि 21 अगस्त को यही का रिजल्ट जारी किया गया था 21 अगस्त को सिबीट का रिजल्ट जारी हुआ था और इसकी कितने दिनों के बाद डीवी स्टार्ट थी वही आपको द एक महने का समय मिलने वाला है तो जो भी आपके डाउकुमेंट्स बनने हैं वो बनवा लीजिए और जिनमें कोई अगर मिस्टेक है कुछ भी है तो उसको आप सही करा लीजिए कि अभी टाइम है अभी आप करा सकते हैं उसके बाद रिजल्ट के बाद भी लगभग एक महन आप थो तो यह कुछ जान काई थी जो मुझे आप लोगों को सेर करनी थी तो वीडियो आपको कैसा लागा अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर लीजिएगा अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वह आपको इस चैनल के मादे हमसे मिलती रहेगी तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जैंद